So guys, कभी कबाद क्या होता है? हम जब phone से Instagram चलाते हैं तो उसमें proper messaging होती है, सब होता है Instagram भी होता है लेकिन कभी कबाद कुछ-कुछ situations में ऐसा होता है कि हमारा phone चार्ज नहीं है या वो हमारे पास नहीं है या switch off हो गया हो तो उस case में अगर हमें अपने PC से या laptop से Instagram चलाना होगा तो हम कैसे चलाएंगे Instagram तो हम चला लेते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अपने वेजर पर जाके www.instagram.com से हम चला लेते हैं लेकिन क्या होता है हमें यहाँ पर कही डारेक्ट का उप्शन नहीं मिलता है हम मैसेजिंग कैसे करेंगे इंस्टा वेब के तुरू सो हमें क्या करना है तब से पहले Instagram पर लॉग इन करना है यह बहुत ही easy method है और इसमें आपको कोई भी another app का third party app का यूज नहीं करना यह बिल्कुल है आप आराम से यूज कर सकते हैं आपको कुछ नहीं करना इंस्टाग्राम पर जाके लॉग इन करना है फिर यहां पर मेरे माउस की तरह देखके यहां पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करना है तो जैसी आप इंस्पेक्ट करेंगे यहां पर आपको टूगल नविकेशन बार दिख रहा होगा उसमें यह वाला आइकन होगा जहां पर लैप्टॉप एंड फोन स्क्रीन बनी होगी रेक्टेंगल में तो इस पर क्लिक करके एक बार आपको अपने इसको वैब पेज को रिफ्रेश करना है तो क्या होगा कि आपको यहां पर डिरेक्ट का ऑप्शन देखने मिल जाएगा तो आप अपने फ्रेंड्स है किसी से भी अगर आप फोन बंदूने के कारण बात नहीं कर पा रहे हैं तो यहां पर आप कर सकते हैं आराम से आज के लिए इतना ही मैं और भी अपनी ट्रिप्स और ट्रिक्स इंस्ट्राम को लेके और टेक को लेके लाता रहूंगा अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब करना बेलकुल फ्री है सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बैल आइकन पर क्लिक करें जिससे की मेरे नए आने वाले वीडियो की आपको पहले ही खबर पहुच जाए और आप थैंक यू